Hello, Good Morning Standard Thought हमने जो आपका जो second lecture, sorry, second lesson था The Magic Garden, वो हम complete कर चुके थे आज हम क्या उसकी exercise डिसकुस करेंगे बीच में हमने जो grammar का first chapter था वो हमने देखा था लेकिन आज इस lecture में हम जो हमारे इस second chapter की जो exercise है वो continue करेंगे देखो, हमने हमारे जो second chapter था The Magic Garden, वो complete कर दिया है Magic Garden का मीनिंग होता है जादूई, बगी चाग इसको थोड़ा सा आपकी स्टोडी रिपीट कर दूँ जो Magic Garden था, वो स्कूल के playground में था और वो बहुरती सुन्दर जो है वो garden था वहाँ Sunflower, Roses, Pansy and Opies ऐसे कई सारे जे, तो different type के beautiful flower थे फिर क्या था, इस चो garden था, उसमें जो flowers थे वो बात करते थे, birds थे, वो be talk करते थे, communicate करते थे लेकिन इस जो garden की है, वो देखवाल कुन करता था, उस garden की देखवाल है, वो बच्चे करते थे देखो, हमने देखा था कि ये चोटे चोटे बच्चे है, ये बच्चे ही इस garden है, उसके gardener थे, यानि की माली थे इस जो flower है, उसको पानी देना, उसके जो thirsty root है, उसको bees है, उसके वो बोना, वो सब काम ये बच्चे ही करते थे लेकिन जो ये जावी बगीचा था, वहाँ ये flowers भी आपस में बात चीत करते थे, कि ये बच्चे बहुत थी अच्छे ही है, हमारा कितना ख्याल रखते, जो बच्चे थे, जो इस garden की है, वो ध्यान रखते थे, फिर क्या हमने आगे देखा था, कि इस garden में कहीं सारी, देख sweet song आती थी, फिर जो birds है, वो भी इसके साथ communicate करते थे, ये जो flowers है, सब उसको बच्चे को thank you, यानि कि उसका धनियवाद मानते थे, कि ये बच्चे है, जो हमारा कितना ख्याल रखते है, और इस chapter है, the magic garden, it is a very, really nice lesson, actually, और वो किस chapter से लिया गया है, a adopted from the fairy land by Margaret H. Walton, कौन से, ये जो इसके जो writer है, जो Margaret H. Walton है, और उसकी जो एक किताब है, the fairy garden, उसकी ये किताब उसने लिखी थी, उसमें से ये chapter लिया गया है, अब next देखते हैं, हमारे continue जो exercise थी, new words, इसमें new words, यानि कि नए शब्द कौन से, magic यानि कि जादू, garden यानि कि बगीचा, gardeners यानि कि माली, playground यानि कि खिल का मेदान, sunshine यानि कि सूरिय की चमक, garden यानि कि सुनहरा, और dreaming यानि कि सपने देखना, फिर से एक बार repeat करती हूँ, magic, m-a-g-i-c, magic का meaning होता है, जादू, garden, g-a-r-d-e-n, garden यानि कि बगीचा, gardeners यानि कि जो garden की है, वो देखपाल रखते है, माली जिसको कहते है, gardeners, playground यानि कि खिल का मेदान, sunshine यानि कि सूरिय की जो चमक होती है, वो golden यानि कि सुनहरा, जो color है garden, और dreaming यानि की सबने देखना, तो इस chapter के हमारे ये new words थे, आगे exercise क्या है, reading is fun, क्या कहते है, first, देखो यहाँ थोड़े से question answer है, we can see that there are three, sorry, four question, first क्या है, why did the flowers love the little children, क्या है first question, जो flowers है, वो बच्चों को क्यों प्यार करते थे, बच्चों उसको क्यों पसंते, तो हमें सब को पता है, the flowers love the little children, because they care of the flowers, bring their thirsty roots and bees, जो flowers थे, जो flowers थे, वो बच्चे थे, जो flowers, sorry, जो बच्चे थे, वो flowers की साल संभर कैसे रखते थे, उसको जो थर्स्ती रूट थे, उसको पानी देना, बीस बोना, ऐसी सब संभर लगते थे, next, why did the birds love the children, क्या कहते हैं, जो words है, उसको जो बच्चे है, वो क्यों पसंत हैं, क्योंकि, next question क्या था, why did the birds love the children, जो बच्चे थे, बच्चे हैं, वो बच्चे हैं, उसको क्यों पसंत करते हैं, अब इसका अंसर देखते है The birds love the children because the children are kind The birds love the children because children are kind and bring and care of flowers Of third, name five flowers growing in the magic garden क्या है कि जो जादवी बगी चाता जो magic garden था उसमें से कौन से flowers थे उसके हमें यहाँ name लिखने है तो first हमको पता है sunflower था, marigold था, then rose था and pensy and poppy flowers So there are five flowers in the magic garden एसा करके आपको five flowers थे उसके जैसे मैंने नाम बता है वो लिखने है Four, what sounds could the children hear in the garden क्या कहते है कि जो sound था वो चिल्डरन को किसका sound सुनाई देता था तो फेरिक था फिर जो birds है जो अपनी sweet voice में जो सी गा रहे थे गाना उसका आवाज सुनाई दे रहा था Next है talk time क्या करना है बाचित, communicate, it is the one type of communicate actually and this exercise is also improve your speaking skill क्या कहते है रोजिस I like roses, most roses are red क्या कहते है मुझे रोज पसंद है, गुलाब यानी की पसंद है सब जो रोजिस है वो किस कलर के है, red कलर के है फिर क्या, some are white, some are yellow जो कहीं फूल है, वो white कलर के रोज हमने भी देखे है कहीं है, वो yellow कलर के भी रोज होते है Are there blue roses क्या है, कि जो blue कलर के रोज है, वो होते है I have not seen any blue roses मैंने ऐसा कोई blue कलर का जो रोज है, वो नहीं देखा है जैसा मैंने कहा, I told you already It is a one type of, to improve your speaking skill यह आपको, आपको ग्रूप में भी आप बात कर सकते है You can talk with your elder brother, your sister, to your friend, etc So it is a speaking skill exercise Next, क्या है, which one is your favorite flower? Learned its name in English, क्या कहते है, कि आपका जो पसंदिता फूल है, वो कुन सा है? Learned its name in English, उसका हमें name इंग्लिश में For example, I like the lotus, मुझे lotus अच्छा लगता है, कमल अच्छा लगता है आपको जो भी flower अच्छा हो, वो आप लिख सकते हो, ऐसा फिर क्या है, say aloud, क्या कहते है, आपको aloud, यानि कि बोलना है, जो यहां कहीं सारे words हमें दिये गए है For your kind, it for fashions, there are two types of readings, first a loudly reading and then a silent reading किसी को silently मन में ही, जो read करना है, वो अच्छा लगता है, और कहीं को loud, बोल के तो यहां क्या करना है, say aloud Little, people, purple, little, यानि कि छोटा, people, यानि कि लोग, purple, it is one type of the name of a color, purple Happily, यानि कि खुशी के, खुशी से, Slippily, सुया हुआ, proudly, यानि कि जो अच्छा फिल करता है, प्राउड फिल करता है, किसी work की हिसाब से, ऐसा, Slippery, Thirsty and Pretty Thirsty का मिनिंग होता है, जो प्यासा होता है, वो प्रिटी यानि कि सुंदर फिर से एक बार, Little, People, Purple, Happily, Slippily, Proudly, Slippery, Tasty and Pretty तो यहां है, यह हमारी exercise है, वो complete होती है, आज हमने new words, questions, answers, फिर आपकी जो communication skill है, वो exercise और जो आपकी reading है, इस पर भी कुछ नए words है, वो हमने देखे, अब next lecture में क्या, हम आगे की exercise discuss करेंगे, आपको क्या करना है, इस questions, answers को लिखना है, सुनना है, दो तीन बार जब सुनोंगे, तो आपको आजाएगा, अब next lecture में आगे की exercise discuss करेंगे, till then, goodbye to all